हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चलेगी। बच्चों, Class-12th Chemistry Ncert में आपका Chapter-10 चल रहा है जैव अणु, जिसमें आज का टॉपिक है एमीनो अम्ल। तो चलिए, एमीनो अम्ल है क्या, इसके पहले मैंने प्रोटीन के बारे में बेहतर समझाया था कि प्रोटीन किसे कहते हैं, उनके प्रकार भी बताया था, जैसे जल अपघटन के आधार पर प्रोटीन या बच्चों फाइब्रस प्रोटीन, ग्लोब्यूलर प्रोटीन, जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। और प्रोटीन की परिभाषा मैंने बताया था, जटिल यौगिक होता है, नाइट्रोजन युक्त जो कार्बनिक यौगिक हैं जो कि जटिल रूप में होते हैं वो आपके प्रोटीन कहलाते हैं, या नाइट्रोजन युक्त जटिल कार्बनिक यौगिक आपके प्रोटीन कहलाते हैं, जो कि एमीनो अम्लों के संघनन से बनता है। और उसमें बताया था कि एमीनो अम्ल का एक अलग टॉपिक है, तो आज आप सीख ही रहे हो बच्चों। कुल मिलाकर के यदि मैं कह दूं कि प्रोटीन का एक छोटा रूप एमीनो अम्ल है, यानी प्रोटीन का एक इकाई है जिसके संघनन से कहीं ना कहीं प्रोटीन का निर्माण होता है। जैसे एमीनो अम्ल के रेखीय संघनन से आपका फाइब्रस प्रोटीन बनता है, वहीं पर जब एमीनो अम्ल का क्रॉस बंधित संघनन होता है तो ग्लोब्यूलर प्रोटीन बनता है। ये सब चीज जानना जरूरी है, एक दूसरे से रिलेट करके सीखो तब तो आपको समझ में आएगा। हालांकि ये आपके जीव विज्ञान का टॉपिक है, लेकिन केमिस्ट्री में है, इसलिए मैं उतना ही समझाऊंगा बच्चों जो कि आपके एग्जाम में जितना है आप लिख सको। फिलहाल यदि मैं बात करूं कि एमीनो अम्ल मिलता कहां से, देखिए हमारे शरीर में टोटल यदि बात करूं तो 20 एमीनो अम्ल होते हैं, यानी हमारे शरीर को 20 एमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है। और ये जो 20 में से 10 एमीनो अम्ल है वो प्रोटीन से ही प्राप्त कर लेते हैं। जैसे हमारे पास कोई प्रोटीन है, उसका अपघटन हुआ तो एमीनो अम्ल बनता है। क्योंकि आप लोगों ने ये समझा कि एमीनो अम्ल के संघनन से, संघनन मतलब जब जुड़ जाते हैं, मिल जाते हैं, जब एमीनो अम्ल आपस में मिल जाते हैं या संघनन हो जाता है तो प्रोटीन का निर्माण होता है। वहीं पे जब प्रोटीन का अपघटन होगा तो लगभग 10 एमीनो अम्ल का संश्लेषण मानव शरीर में, यानी हमारे शरीर में प्रोटीन से प्राप्त हो जाता है। यानी 20 में से 10 एमीनो अम्ल हम तो प्रोटीन से प्राप्त कर लेते हैं, उसके लिए हमें अलग से भोजन की आवश्यकता नहीं होती है। सही है कि नहीं? इसके बाद जो 10 होता है बच्चों, इसको प्राप्त करने के लिए भोजन की जरूरत होती है, मतलब जो हमें एमीनो अम्ल दे सके। तो 10 ए-, ऐसे एमीनो अम्ल हैं जो कि भोजन से प्राप्त किए जाते हैं, उन्हें हम आवश्यक एमीनो अम्ल कहते हैं। और यदि एमीनो अम्ल की कमी हो जाए हमारे शरीर में तो क्वाशियोरकर नामक बीमारी उत्पन्न होती है बच्चों, क्वाशियोरकर। यदि कभी पूछ दिया जाए कि एमीनो अम्ल की कमी से, एमीनो अम्ल की भोजन में कमी से होने वाला रोग जो होता है बच्चों, वो क्वाशियोरकर, ये क्वासी लिख लेना आप, ओरकर, ये ऐसी बीमारी है जो कि बच्चों एमीनो अम्ल की कमी से होती है। अब जैसे मान लीजिए बचपन में बच्चों को एमीनो अम्ल की कमी हो जाती है तो उनके शरीर का सही से विकास नहीं हो पाता, वृद्धि नहीं हो पाता, इसीलिए इन 10 एमीनो अम्लों की जरूरत पड़ती है बच्चों के मस्तिष्क के विकास के लिए, वृद्धि के लिए। जैसे ये कौन-कौन से एमीनो अम्ल हो सकते हैं, एक आध दो एग्जाम्पल आप लोग लिख सकते हैं। जैसे आर्जिनिन हो जाता है, लाइसिन हो जाता है, हिस्टिडिन हो जाता है, बेलिन हो जाता है, लुसिन हो जाता है, है ना। इस तरीके से दो चार ऐसे एमीनो अम्ल जिसे याद करना। बाकी एग्जाम में कभी ऐसा नहीं पूछा जाता कि 5 आवश्यक एमीनो अम्ल के नाम, ऐसा नहीं है। ये थोड़ा बहुत आपको समझाना जरूरी था, इसलिए मैं आपको समझा रहा हूं। ओके, तो फिलहाल एमीनो अम्ल क्या है, तो एक प्रकार से बच्चों कार्बनिक यौगिक ही है, ये तो क्लियर है। नाइट्रोजन युक्त, नाइट्रोजन युक्त ही जटिल कार्बनिक यौगिक होंगे और इनके संघनन से प्रोटीन बनता है। तो प्रोटीन की परिभाषा से आप एमीनो अम्ल को समझ सकते हो। प्रोटीन की परिभाषा क्या थी? नाइट्रोजन युक्त जटिल कार्बनिक यौगिक जो मानव शरीर में, जीव जंतुओं में सब में पाया जाता है, ठीक है। जटिल कार्बनिक यौगिक है जो कि एमीनो अम्लों के संघनन से ही बनता है। तो कहीं ना कहीं जब प्रोटीन में नाइट्रोजन युक्त जटिल कार्बनिक यौगिक है तो एमीनो अम्ल में भी नाइट्रोजन युक्त जटिल कार्बनिक यौगिक रहेगा, ठीक है। इतना क्लियर है। यानी एक प्रकार से बच्चों ये जटिल कार्बनिक यौगिक हैं जिसमें आपका नाइट्रोजन रहेगा, इसलिए नाइट्रोजन से एमीन समूह और कार्बन रहेगा तो कार्बन से कार्बोक्सिलिक समूह उपस्थित है, तभी वो एमीनो अम्ल कहलाएगा। रिलेट करो ना, याद हो जाएगा, कुछ भी नहीं है यार। तो एमीनो अम्ल क्या है बच्चों? एक ऐसे पदार्थ हैं जिनमें एक एमीन समूह और एक कार्बोक्सिलिक समूह यदि उपस्थित है तो वो आपका एमीनो अम्ल कहलाएगा। यानी कोई भी यौगिक है यदि उसमें एक, एक से अधिक भी हो सकता है, एक तो मिनिमम होना ही चाहिए। तो एक आपका एमीन समूह और एक कार्बोक्सिलिक समूह, तो बच्चों वहां पर आपका क्या कहला जाएगा? एमीनो अम्ल कहला जाएगा। जैसे एक आध एग्जाम्पल मैं यहां पे लेता हूं, जैसे ग्लाइसिन, ये सूत्र है जो ना ग्लाइसिन का है। अब इसको आप लोगों को समझ में नहीं आया, जैसे कार्बन से नाइट्रोजन जुड़ा है NH2, और इधर ही कार्बन द्विबंध से जुड़ा है बच्चों, और इसके साथ हाइड्रोजन जुड़ा है, ठीक है, और इसके साथ आपका COOH है। अब इसको आपको थोड़ा सा अच्छे तरीके से समझना है तो देखिएगा, कार्बन जो है दो हाइड्रोजन से जुड़ा है, कार्बन जो है दो हाइड्रोजन, लेकिन नाइट्रोजन के साथ द्विबंध से जुड़ा रहेगा, तभी तो इसकी वैलेंसी 4 होगी बच्चों। और यहाँ पर कितने हाइड्रोजन? दो हाइड्रोजन, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। और फिर आपका हो जाएगा H two, N H two group है, तो इसके साथ आप एन एच टू जोड़ दो, ठीक है, तो एक आप एन एच टू ग्रुप जोड़ दो और एक आप सी ओ एच, ऐसा करो, ठीक है। द्विबंध से जोड़ोगे तो बैलेंसी सही नहीं होगी। कार्बन की आप कुछ इस प्रकार से, ये कार्बन हो गया, इसके साथ सी ओ ओ एच जोड़ दो और यहाँ पर आप एन एच टू जोड़ दो। हाँ, अब इस तरीके से ठीक रहेगा, ठीक है, क्योंकि भाई कार्बन की वैलेंसी 4 होती है और यदि मैं इस नाइट्रोजन से सी ओ एच जोड़ता तो गड़बड़ हो जाता। तो कार्बन से ही एक एमीन समूह, क्योंकि एक अलग से एमीन समूह बनाना पड़ेगा ना, इसको मैं यदि कार्बन से जोड़कर इसके साथ सी ओ एच समूह जोड़ता तो फिर ये एन एच टू समूह नहीं कहलाता। तो भाई हमारे पास कोई भी एक ऐसा नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक है, ये नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक ही कहलाएगा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि कार्बनिक यौगिक है और नाइट्रोजन है तो नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक जिसमें आपका कम से कम एक COH कार्बोक्सिलिक समूह और एक एमीन समूह उपस्थित है तो आपका एमीनो अम्ल कहलाता है। अब इन्हीं के आधार पर एमीनो अम्ल को हम तीन भागों में बांटते हैं। एक अम्लीय एमीनो अम्ल मतलब जिसमें अम्लीयता की मात्रा ज्यादा हो और थोड़ा सा क्षारीय, हल्का सा क्षारीय ग्रुप उपस्थित है, भाई NH2 है तो क्षारीय ग्रुप हो। और उदासीन एमीनो अम्ल, जैसे इसमें अभी आपने देखा ग्लाइसिन में एक NH2 और एक COH है, उदासीन है, एक दूसरे को बराबर मेंटेन करके रखते हैं। उदासीन में क्या होता है, बराबर मेंटेन, जितने आपके एमीन ग्रुप है, जितने एमीन समूह है, उतने ही आपके कार्बोक्सिलिक समूह हो। तो उदाहरण देखते हैं बच्चों, पहला यहां पर आप देखिए अम्लीय एमीनो अम्ल, कौन सा, अम्लीय एमीनो अम्ल, दिखेगा एमीनो अम्ल। अम्लीय एमीनो अम्ल में होता क्या बच्चों, जिसमें कार्बोक्सिलिक समूह की संख्या अधिक हो, कार्बोक्सिलिक समूह की संख्या अधिक हो वहां पर अम्लीय एमीनो अम्ल होगा। जहां पर आपका एमीन ग्रुप अधिक हो वहां पर क्षारीय एमीनो अम्ल होगा। उदासीन की बात तो आप समझ ही गए हैं, उदासीन मतलब बराबर, जिसमें अम्लीय और क्षारीय ग्रुप दोनों समान हो। जैसे एस्पार्टिक अम्ल, जिसे हम अल्फा सक्सिनिक अम्ल के नाम से जानते हैं, या ग्लूटेनिक अम्ल। तो जैसे हम यहाँ पर कार्बोक्सिलिक अम्ल के लिए बात करते हैं बच्चों, ये आपके पास कार्बन है, इसमें आपका दो COO, यदि मान लीजिए आप यहां से H हटा भी देते, जैसे यहां पर आप जोड़ दीजिए NH2, ये पॉजिटिव के रूप में रहता है, H हटा दिए तो निगेटिव बन जाता है, और इसके साथ आप CH2 कर दीजिए COOH। अब देखिए यहां पर दो कार्बोक्सिलिक समूह है, तो आपका कहलाएगा अम्लीय एमीनो अम्ल। क्या कहलाएगा बच्चों, अम्लीय एमीनो अम्ल। अम्लीय एमीनो अम्ल में क्या होता है कि कार्बोक्सिलिक समूह की संख्या अधिक होगी, तो जब दो कार्बोक्सिलिक समूह हो जाए या इससे अधिक और उसके उसके सापेक्ष जो आपका एमीन ग्रुप है उनकी संख्या कम हो जाए, यानी जहां पे दो कार्बोक्सिलिक समूह और एक एमीन ग्रुप हो तो आपका अम्लीय एमीनो अम्ल हो जाता है बच्चों। यहां पर देखिए कि जिन एमीनो अम्लों में दो आपका कार्बोक्सिलिक समूह तथा एक NH2 समूह होते हैं उन्हें अम्लीय एमीनो अम्ल कहते हैं। जैसे आपका एस्पार्टिक अम्ल हो जाता है, अल्फा एमिनो सक्सिनिक अम्ल। एक ही एग्जाम्पल आपको तैयार करना है, एक ही एग्जाम्पल, ज्यादा एग्जाम्पल मैं नहीं कहूंगा। अब जैसे दूसरा एग्जाम्पल है ग्लूटेमिक अम्ल, आपको तैयार करना तो ठीक है, ये ग्लूटेमिक अम्ल है, ये आपका बच्चों अम्लीय है क्योंकि यहाँ पर COOH देखिए COO निगेटिव, तो दो हमारे पास जब कार्बोक्सिलिक समूह और एक आपका एमीन ग्रुप हो जाता है। जैसे NH3 है बच्चों, यहाँ पर पॉजिटिव का मतलब ये हो जाता है कि किसी को इलेक्ट्रॉन दिया है तभी वहां पर NH3 जुड़ा है। H यहां से आकर के इस पे कन्वर्ट हुआ ना, H यहां से निकला यहाँ पे चला गया। जैसे यहाँ पर मान लीजिए H निकला है, यहाँ पे थ्री कर दो तो पॉजिटिव हो गया, यहाँ पर निगेटिव, ठीक है। यहाँ पर आप थोड़ा सा सुधार लेना, यहाँ पर H कहाँ से आया, यहाँ से आया, यहाँ से निकला तो निगेटिव, यहाँ आकर के तो पॉजिटिव, क्योंकि भाई साहब ध्यान रखिए नाइट्रोजन किसी को इलेक्ट्रॉन दिया है तभी वो H को जोड़कर रखा है, क्योंकि नाइट्रोजन की बंध बनाने की क्षमता तीन होती है, लेकिन जब तीन हाइड्रोजन तो ऑलरेडी किसी को इलेक्ट्रॉन ये देकर रखा है, ये चीज होता है, ठीक है। यहां तक क्लियर।
अब क्षारीय एमीनो अम्ल की बात करते हैं तो उन एमीनो अम्लों को क्षारीय एमीनो अम्ल कहते हैं जिसमें दो NH2 group और आपका एक COOH समूह रहता है, मतलब कार्बोक्सिलिक समूह। जैसे यहां पर आप देखिए NH2 group, NH2 group दिख रहा है आपको, दो दिख रहा है बच्चों NH2 group, ठीक है। और फिर यहाँ पर पॉजिटिव इसलिए क्योंकि यहाँ पे दो बंध बना लिए, क्योंकि भाई साहब ध्यान दो, नाइट्रोजन की जो वैलेंसी टोटल होती है कितनी, तीन। अब यहाँ पर दो हाइड्रोजन दो बंध है तो चार, तो जब ये चार कब बंध बनाएगा, जब किसी को एक इलेक्ट्रॉन दिया रहेगा, तो इसलिए पॉजिटिव हो गया, ये आपका निगेटिव हो गया, ठीक, यहां तक। तो इसमें आपका एक कार्बोक्सी, ये आर्जिनिन का सूत्र है। आप लोगों को एक जैसे हिस्टिडिन इसे या इसे तैयार करना है, एक उदाहरण तैयार करना है, दो तीन उदाहरण की जरूरत नहीं है, केवल एक। तीसरा है आपका बच्चों उदासीन एमीनो अम्ल। उदासीन एमीनो अम्ल मैंने पहले बता दिया कि इसमें एक NH2 group रहेगा और एक कार्बोक्सिलिक आयन के रूप में, लेकिन ये इसमें जब भी हम उदासीन की बात करते हैं तो ये आयन के रूप में रहेंगे, समूह में नहीं रहते बच्चों। ध्यान रखिएगा कि जिन एमीनो अम्ल में एक जैसे कार्बोक्सिलिक है, कार्बोक्सिलिक अम्ल का सूत्र होता है COH, यही तो होता है पहचान। जब वो H निकल जाता है तो आयन के रूप में हो जाता है COO negative, ठीक है। तो ये जब आयन के रूप में रहते हैं, याद रखिएगा जो हमारा COH है वो ग्रुप में नहीं रहता बल्कि वो आयन के रूप में रहेगा, तभी वो उदासीन एमीनो अम्ल कहलाएगा। हालांकि उसे हम ग्रुप के नाम से जानते हैं कि एक ग्रुप आपका कार्बोक्सिलिक अम्ल का और एक ग्रुप आपका इसका एमीन ग्रुप का, लेकिन वो जब आयन के रूप में रहेंगे, ये जब भी उदासीन एमीनो अम्ल का उदाहरण बनेगा बच्चों तो उसमें आयन के रूप में रहेगा, ध्यान रखिएगा। तो जिन एमीनो अम्ल में एक आपका COO negative ion और एक NH3 positive ion, NH3 positive कब होता है, देखो NH2 होता है, नाइट्रोजन की टोटल वैलेंसी तीन होती है, तो एक तो बंध ऑलरेडी कार्बन से बनाएगा और तीन हाइड्रोजन से बना ले, चार बंध हुआ, और चार बंध कब संभव है, जब वो किसी को इलेक्ट्रॉन दे रखा होगा, इसलिए आपका पॉजिटिव आयन। और ये एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन से लेकर हाइड्रोजन को फेंक दिया है क्योंकि H positive में टूटता है वो। तो जिन एमीनो अम्ल में एक आपका कार्बोक्सिलिक आयन और एक आपका एमीन का आयन ग्रुप जुड़ा रहता है उसे हम उदासीन एमीनो अम्ल कहते हैं। तो एमीनो अम्ल की परिभाषा और एमीनो अम्ल के तीनों प्रकार आपको तैयार कर लेना है, ओके।